गुड मॉनिंग बच्चों कल जो हम पढ़े थे समझ में आई बात के आधा उसका आज हम आगे पढ़ेंगे यह किस के बारे में लिखा है जापान देश के हैंजरी के ब्यार में और उसकी घोड़ा के बारे में क्या हुआ था कि उसका घोड़ा बुड़ा आओ गया था तो उ क्या करने लगा बहार मारा भुक से मारा मारा घुमने लगा तो आगे देखते हैं पहरेदार ने बगीच से लंबी लंबी घास राजा के जाने के बाद पहरेदार ने रसी खीच कर तोड़ दी और नई रसी लाने चला गया राजा जब चले गे राजा ने बोला कि घंटी क रशी बारिस और दूप से खराप हो गया है तो रशी बदल दो जब बोले तो राजा के पहरेदार ने रशी खीच कर तोड़ दी जो रशी घंटी पर लगी थी जो उसको खीच कर तोड़ दिया और बाजार में नई रशी लेने चला गया पहरेदार उस दिन बाजार बन था उस दिन क्या था बाजार जो था बन था उसे नई रशी नहीं मिली बाजार बन था तो कोई भी दुकान नहीं खुला होगा तो नई रशी कैसे मिलेगी उसे नई रशी नहीं मिली पहरेदार ने सोचा एक ही दिन की तो बात है पहरेदार ने फिर मन में सोचा कि एक ही दिन तो बात है कोई आपत नहीं आएगी किसी को भी जरूरत होगी तो पता चल जाएगा ऐसे भी तो कोई बात नहीं होगा उसे नहीं रस्षी नहीं मिली आज मैं घास की रस्षी बांद देता हूँ बगीचे में घास था कि नहीं? मतलब उसने बोला कि आज मैं घास की रस्षी बना कर पांद देता हूँ कल नहीं मजबूत रस्षी ले आऊँगा पहरेदार ने बगीचे से लंबी लंबी घास तोड़ी और उसकी रस्षी बटकर उसमें घंटी पांद दी पहरेदार ने बगीचे से जो लंबी लंबी घास थी उसको तोड़ा और उसको बटकर मतलब उसको जोड़ जोड़ कर जोड़ जोड़ कर एक रस्षी बनाया मोटा सा और उससे घंटी को बांद दिया हरी घास की रस्षी देखकर उसके मुँमें पानी आ गया जो घास की रस्षी उसने बांदा था वो तो तोड़ के बांदा था तो बहुत हरी होगी की नहीं तो उसको देखकर उसके मुँँ में पानी आ गया और बहुत रस्षी चाबने लगा और वो रस्षी को खाने लगा खाते खाते रशी को जटका लगा और घंटी बज उठी खाते खाते और रशी को जटका लगा मतलब कोई भी चीज अगर वो खाएगा मुझसे जटका खाएगा तो उसको जटका लगया की ने तो जटका लगा तो जोर से घंटी बजने लगी राजा ने घंटी की आवाज सुनी तो सेबग को बाहर बेजा राजा ने वो घंटी की आवाज सुना तो अपने सेबग को बाहर बेजा सेबग ने आकर कहा माराज फाटक के पास एक बुड़ा घोड़ा है सेवग ने कहा कि माराज पाटक के पास एक बुढा गोडा खडा है लगता है वो भूका है इसलिए वो घंटी में बना था उसे खा लिया राजा ने तुरंट सेवग को आग्या दी घोड़े को बगीचे में लाया जाए और उसे दाना पानी दो राजा ने उस घोड़े के बारे में जब सुना वो बहुत भूका है और रसी को खा लिया तो उसने राजा ने क्या किया तुरंत अपने सेवकों को आग्या दिया और बोला कि घोड़े को बगिचे में ले आओ और उसको दाना पानी दो उसको खाने पिलने का इंतिजाम कर घोड़े का उसने घंटी बजा कर हमारी सहाथा मांगी है उसने घंटी जो बजाई है हमारी सायता मांगने के लिए चाये वो खागर भी बजाई क्यों न हो यह भी पता करो कि यह गोड़ा किसका है और ऐसे क्यों भटग रहा है और राजा ने कहा कि ये भी पता करो कि अगर ये घोड़ा किसका है और ये क्यूं भटक रहा है चारोर थोड़ी देर बाद सेवकों ने आकर सुचना दी महाराज ये घोड़ा रईस हेंरी का है थोड़ी देर बात जब पता करने की घोड़ा किसका है तो वो थोड़ी देर बात आये और माराज को बोले की माराज ये घोड़ा रईस हेंरी का है हेंरी का घोड़ा यह है उसने इसे घर से निकाल दिया उसने क्या क्या इसे घर से निकाल दिया राजा ने हेंरी को बुलावा भेजा राजा ने क्या क्या हेंरी को बुलावा भेजा मतलब किसी के हाथ हेंरी को लाने के लिए हेंरी राजा के सामने उपस्तित हुआ हेन्री आया और राजा के सामने खड़ा हो गया राजा ने पूछा क्या यह घोड़ा तुम्हारा है राजा ने पूछा कि यह जो बुढ़ा घोड़ा है क्या यह तुम्हारा है क्या जी माराज हेन्री ने कहा हेन्री ने क्या क्या हाँ माराज ये घोड़ा मेरा है बोला तुमने इस घर से क्यों निकल दिया राजा ने पूछा कि तुमने इसे घर से क्यों निकल दिया हेन्री बोला यह घोड़ा मेरे किसी काम का नहीं रहा महाराज यह बुड़ा हो गया है इसे रखकर मैं क्या करूंगा तो हेन्री ने बोला कि महाराज की यह गोड़ा मेरा किसी काम कर नहीं है यह काम नहीं कर सकता बुड़ा यह गोड़ा बुड़ा हो गया है तो मेरा कुछ भी काम नहीं कर पा रहा है मेरा सेवा नहीं कर पा रहा है इसलिए मैं इसे रखकर क्या करूँगा ऐसा बोला और कहा इसे रखकर क्या करूँगा हेन्री ने ऐसा बोला राजा को हेन्री की बात सुनकर बड़ा क्रोध आया राजा को हेन्री जब कहा कि यह गोडा मेरा किसे काम का नहीं यह बुड़ा हो गया है बोल कर जब कहा तो राजा को बहुत गुस्सा आ गया तो तुम्हारे बाल बच्चे ही तुम्हारी funk रहेंगए हेन्री जब तुम कल बुड़े हो जाओगे तो तुम्हारे बाल बच्चे ही तुम्हारे देखवाल करेंगे की ने जो तुम्हारे बच्चे होंगे वो तुम्हारे देखवाल करेंगे की ने जब तम कल बुड़े हो जाओगे बे तुम्हें भोजन डूनने के लिए सडकों पर तो नहीं निकल देंगे बे तुम्हें भोजन डूनने के लिए बाहर तो नहीं बेज देंगे जाओ तुम खुद भोजन डूनने के लिए खाओ बोलके तो तुम्हारे उतना सेवा किया, तुम फिर भी इसका देखवाल ने कर सकते हो उसको निकाल दिया, राजा की बात सुनकर हेंड्री इसका सिर सर्म से जुग गया, राजा की बात सुनकर वो समझ गया कि मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था, बुड़े-गोड़े को रखना चा गलती हो गई है, मैं माफी चाहता हूँ, वो घोड़ा को घर लेक कर आया और उसकी भली प्रकार देखवाल करने लगा, वो घोड़ा को घर ले आया और उसकी अच्छी देखवाल किया, जब तक वो जिन्दा रहा